आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि kite एप्लीकेशन में overview कैसे Change करें। आप सभी को पता है kite एप्लीकेशन में हम शेयर खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं, ट्रेडिंग कर सकते हैं। और जब हम इस वाले एरो पर, मार्केट वॉच वाले एरो पर, देखिए इस वाले एरो पर टैप करते हैं तो यहाँ से आपको overview दिखाई देता है। ये आप overview देख सकते हो। यहाँ पर कोई भी दो stock लगे होते हैं भाई, Nifty 50, Nifty बैंक लगा हुआ है मेरे इसमें, आप देख सकते हो, है ना। अब मेरे को इसको Change करना है, मेरे को अपने मन मर्जी के यहाँ पर शेयर्स लगाने हैं, तो आप कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं। क्या करना है आपको, जैसे मुझे चाहिए कि टाटा मोटर्स लगा दूं मैं, तो इसके लिए सबसे पहले तो मैं क्या करूंगा, apni Apps को सब्सक्राइब करूंगा, क्योंकि यहाँ पर ऐसे सब ज्ञान मिलता रहता है। फटाफट सब्सक्राइब कर दो, फिर मैं बताता हूँ आपको कैसे करना है। पहले तो वॉच लिस्ट पे चला जाता हूँ मैं, ये वॉच लिस्ट पे मैं आ गया। जिस भी कंपनी को आप overview में यहाँ पर देखना चाहते हैं उसको आप सर्च करेंगे। जैसे मुझे टाटा मोटर चाहिए, टाटा स्टील चाहिए, तो मैं टाटा स्टील सर्च करूँगा, उसको Add करूँगा अपनी वॉच लिस्ट में। वॉच लिस्ट में Add होना ज़रूरी है, ठीक है। अब मैंने वॉच लिस्ट में Add कर दिया है, तो इसके बाद मैं क्या करने वाला हूँ, सिर्फ इस पर टैप करूँगा। टैप करते ही आप देख सकते हो यहाँ पर ये इसके बारे में खुल गया है, यहाँ पर रिव्यू चार्ट हो जाता है, नीचे क्रिएट अलर्ट, क्रिएट जीटीडी। थोड़ा सा नीचे स्लाइड करूँगा तो मुझे दिखाई देगा पिन टू overview का ऑप्शन। पिन टू overview, इसमें दो चीज़ हैं, स्पॉट वन, स्पॉट टू। आपको दिखा दूं कि overview में दो स्पॉट होते हैं, स्पॉट वन, स्पॉट टू। आपको जिनमें भी यहाँ पर रखना है वो आप रख सकते हो। जैसे कि मैं करता हूँ, जैसे मैंने किया टाटा स्टील पे टच किया, नीचे गया, स्पॉट टू पे रख दिया, ठीक है। अभी आप देख सकते हो जैसे मैं स्लाइड डाउन करता हूँ या एरो दबाता हूँ, टाटा स्टील यहाँ पर आ गया। सिंपल तरीका है, ज़्यादा परेशान करने की ज़रूरत नहीं है खुद को। इस तरीके से overview change कर सकते हैं। वापस मैं वही अपना Nifty बैंक डाल देता हूँ यहाँ पर, तो ये लिया, नीचे गया, नीचे जाने के बाद ये देखिए स्पॉट टू सिलेक्टेड आ गया। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं। तो वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, कमेंट सेक्शन में बताइए वीडियो कैसा लगा है। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।